दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, लेटेस्ट खबर जो आ रही है, बड़ी खबर आ रही है, ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है सऊदी अरब से लेकर कि सऊदी अरब ने कोविड 19 महामारी को ध्यान में रखते हुए तमाम जो फ़्लाइटें थी, इंटरनेशनल फ़्लाइटें थे, उस पर एक हफ्ते के लिए प्रतिबंध लगा दिया है। तो ये खबर कहीं ना कहीं पर उन लोगों के लिए काफ़ी टेंशन भरी है जो लोग ये इंतज़ार कर रहे थे कि जनवरी से सऊदी के लिए फ़्लाइट चलेगी, ख़ासतौर पर इंडिया से। तो उनके लिए काफ़ी ये टेंशन भरी खबर है क्योंकि उन्होंने काफ़ी इंतज़ार किया इतने समय से और फिर वो इंतज़ार कर रहे थे और लगातार वो इस उम्मीद में थे कि उनको खुशखबरी मिलेगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है क्योंकि सऊदी अरब ने कोविड 19 महामारी को ध्यान में रखते हुए एक हफ्ते के लिए प्रतिबंध और लगा दिया। उसमें लैंड है, सी है, यानी समुद्र के रास्ते हैं, ज़मीनी रास्ते हैं और इंटरनेशनल फ़्लाइट है। तो आप देख सकते हैं गल्फ़ न्यूज़ ने ये अभी रात को खबर दी है। आ, आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये आप अपने स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि रात को भी गल्फ़ न्यूज़ ने खबर दी है कि अभी जो इंटरनेशनल फ़्लाइट है उस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है एक हफ्ते के लिए। तो ये खबर उन लोगों के लिए बहुत ही दुखदाई है, बहुत ही टेंशन भरी है, जिन्होंने उम्मीद लगा रखी थी कि सऊदी अरब जल्द से जल्द फ़्लाइट खोल देगा इंडिया से, लेकिन अब ऐसा होने की उम्मीद नहीं है क्योंकि सऊदी अरब अपने नागरिकों की सेफ्टी पहले चाहता है। तो इसलिए क्योंकि अभी आप देख देखे होंगे कि किस तरीके से ब्रिटेन में महामारी बढ़ रही है, वहाँ दोबारा लॉकडाउन लगाया गया है, कई देशों में लॉकडाउन लगाया जा रहा है। तो उसको ध्यान में रखते हुए सऊदी अरब ने यह फैसला लिया है कि एक हफ्ते के लिए और फ़्लाइट अभी तक बंद कर दी जाएगी, यानी इंटरनेशनल फ़्लाइट बिल्कुल भी एक हफ्ते तक नहीं ली जाएगी। और उन्होंने साफ तौर पर यह भी कहा है, जो वहाँ का मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर है, उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि एक हफ्ते प्रतिबंध के बाद हम इस पर नज़र रखेंगे और उसके बाद और प्रतिबंध लगाएंगे। तो अभी जो जनवरी में फ़्लाइट खुलने की उम्मीद थी इंडिया से, वो लगभग लगभग ख़त्म हो चुकी है। तो अब बहुत कम उम्मीदें बची हुई है कि जनवरी से फ़्लाइटें चलेंगी। दोस्तों, ये लेटेस्ट अपडेट थी और मैंने आपको बता दिया है कि अभी जो जनवरी में फ़्लाइट खुलने की उम्मीद थी वो उम्मीद लगभग लगभग ख़त्म होती हुई दिख रही है, क्योंकि गल्फ़ न्यूज़ ने ये रात में ही ब्रेकिंग न्यूज़ दी है कि सऊदी अरब ने इंटरनेशनल फ़्लाइटों पर प्रतिबंध लगा दिया है। तो अब महामारी को देखते हुए ये प्रतिबंध आगे भी जारी रहेगा। जैसे कोई अपडेट होगा मैं आपको बताऊंगा।